हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ arungiri, आपके अपने चैनल टेक्निकल concept में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज का हमारा टॉपिक है concept of specific heat capacity. इस वीडियो में हम जानेंगे कि specific heat capacity क्या होता है, इसका definition क्या होता है, इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या होता है, इसके concept को समझेंगे, इसका इंपॉर्टेंस क्या होता है, डिटेल में इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। अगर अभी तक आप मेरे चैनल टेक्निकल concept को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। ओके, तो आइए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि specific heat होता क्या है। इसका definition है the quantity of heat required to raise the temperature of one gram of substance by one degree Celsius. तो इसका सीधा सा अर्थ होता है कि कोई भी अगर हम सब्सटेंस लिए उसका एक डिग्री टेम्परेचर राइज करने के लिए, बढ़ाने के लिए जितना हीट हम सप्लाई करते हैं उसी को हम specific heat बोलते हैं। जैसे कि हमने वाटर लिया, एक ग्राम वाटर लिया, उसका टेम्परेचर थर्टी डिग्री सेल्सियस है और उसको हम थर्टी से थर्टी वन डिग्री तक पहुंचाने के लिए जितना हीट सप्लाई करेंगे उसको हम बोलते हैं specific heat. ओके, तो इसका सिंबल है सी, इसको हम सी से डिनोट करते हैं और इसका यूनिट है kilo joule per KG kelvin. Okay, यहाँ पे kilo kilo joule per KG kelvin और kilo joule per KG degree Celsius. Okay, कोई भी कुछ भी बोल सकते हैं इसको। और इसका तो जूल पर ग्राम केल्विन भी हो सकता है इसका यूनिट, ये भी यूनिट है। ओके, अब आइए जानते हैं कि इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या होता है। तो specific heat capacity का मतलब होता है, सीधा समर्थ मतलब होता है इसका कि कोई भी सब्सटेंस का अपने अंदर हीट को एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी, अपने अंदर मतलब हीट को स्टोर करने की कैपेसिटी कितना है। ओके, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन बीकर है, तीनों में अलग-अलग सब्सटेंस है और तीनों का तीनों अलग-अलग मतलब तीनों की हीट हीट स्टोरिंग कैपेसिटी अलग अलग होगी, मतलब heat specific specific heat capacity तीनों की अलग-अलग होगी। तो इसमें क्या करेंगे, सब जो तीनों का टेम्परेचर थर्टी डिग्री सेल्सियस है, थर्टी, इसका भी थर्टी और इसका भी थर्टी है। हमने यहाँ पे हीट हीटिंग करना चालू किया है, यहाँ से हमने तीनों को हीटिंग करना चालू किया है। अब जो ये है इसका टेम्परेचर थर्टी से थर्टी वन आने में वन मिनट लगता है, इसमें टू मिनट लगता है, इसमें समझो फाइव मिनट लगता है एक डिग्री टेम्परेचर राइज होने के लिए। तो इससे क्या होगा, तीनों को सेम हीट सप्लाई कर रहे हैं, सबको बराबर हीट सप्लाई कर रहे हैं। तो इससे क्या इंडिकेट करता है, ये अपने अंदर ज़्यादा हीट एब्जॉर्ब कर रहा है। ओके, इसके अंदर हीट एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी ज़्यादा है, मीन्स इसका specific heat capacity ज़्यादा है। ये समझो दो मिनट ले रहा है तो इसका क्या है, इससे इससे थोड़ा कम है, ये एक मिनट ले रहा है तो इसका सबसे कम है specific heat capacity, ये अपने अंदर बहुत कम हीट को स्टोर कर पा रहा है। ओके, तो हीट मीन्स इसका मतलब सीधा सा मतलब ये होता है Specific heat Capacity का कि कोई भी सब्सटेंस का अपने अंदर कितना हीट सबमिट मतलब स्टोर कर सकता है, उसको हम Specific heat Capacity बोलते हैं। ओके, इसका formula होता है Q equal to M C delta T. यहाँ पे सी होता है Specific heat Capacity, एम होता है मास ऑफ वाटर। मैं यहाँ पे मास के एक कोई भी सब्सटेंस के लिए यहाँ पे लिखा है मास ऑफ वाटर ग्राम, लेकिन यहाँ पे कोई भी सब्सटेंस के लिए ले सकते हैं। Okay, Q energy transport in joules, M for mass of water in grams, C mean specific heat capacity, delta T means temperature change. ये डिग्री सेल्सियस और केल्विन कोई किसी भी यूनिट में ले सकते हैं। ये डिफरेंस होता है तो डिफरेंस, डिफरेंस मीन्स केल्विन का लेंगे तो भी उतना ही रहेगा, डिग्री सेल्सियस का लेंगे तो भी उतना ही रहेगा। ओके, अब जानते हैं कुछ सब्सटेंस का Specific heat Capacity. जैसे कि हम जानते हैं वाटर का हमारा जो Specific heat Capacity होता है सबसे ज़्यादा होता है 4.184, आइस का उससे कम होता है। स्टीम का एक स्टीम एक हंड्रेड डिग्री सेल्सियस उसका 1.996 होता है। अल्यूमिनियम का 0.902, क्रोमियम का 0.461, लीड का जो 0.128, मैग्नीशियम का 1.020, मर्क्यूरी का 0.140, टिन का 0.213, जिंक का 0.387। किसी किसी को ये एक डाउट रहता है, मतलब भ्रम रहता है कि जिसका, जिस सब्सटेंस का डेंसिटी ज़्यादा रहता है उसका Specific heat Capacity ज़्यादा होता है, लेकिन ये कंसेप्ट गलत है, ऐसा नहीं होता है। हाई डेंसिटी वाले सब्सटेंस का भी Specific heat Capacity कम हो सकता है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये मर्क्यूरी है, इसका डेंसिटी वाटर से ज़्यादा होता है, लेकिन इसका Specific heat Capacity कम है, पानी का सबसे ज़्यादा है। ओके, तो ये रहा आज का पूरा वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको कंसेप्ट समझ में आया होगा। वीडियो कैसा लगे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, और कुछ क्वेरी होगा तो भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। So thanks for watching, bye bye.